वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह। Global Middas Foundation जो हमारी Charitable Organization है और Global Middas Capital जो हमारा Boutique Investment Banking firm है, इसके अंदर मैं आपको बताना चाहूँगा, जैसे हम लोगों ने बड़ी सारी सीरीज़ अभी चलाई हैं, उसके अंदर एक और बहुत अहम सीरीज़ हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिस सीरीज़ का नाम है Financial Literacy and Awareness Series। ये जो Financial Literacy and Awareness Series रहेगी, इसके दो पहलू रहेंगे। पहला एक पहलू रहेगा जहाँ पर हम लोग जो लोग बिजनेसेस करते हैं, जैसे एक्सपोर्ट इंपोर्ट करते हैं, या इस तरीके के हॉस्पिटल्स बनाते हैं या एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स करते हैं, या जो Corporate लॉबी होती है, तो इस तरीके से चाहे एक्सपोर्ट इंपोर्ट फाइनेंसिंग हो, या इसके साथ में ऐसे बिजनेसमैन के लिए डेट के फॉर्म में प्रोजेक्ट फाइनेंस लेना हो, वर्किंग कैपिटल लोन लेना हो, जिसको हम डेट सिंडिकेशन भी बोलते हैं, और दूसरी तरफ पे Equity में चाहे उसको Private Equity लेनी हो या वेंचर कैपिटलिस्ट फंडिंग लेनी हो, या उनको S M E I P O में जाकर एक S M E I P O अपना लाना हो और उसको लिस्ट करवाना हो, या मेन फ्रेम मर्चेंट बैंकिंग के अंदर जाके main frame exchange B S E N S E के ऊपर लिस्ट करवाना हो, तो इस तरीके की Equity प्लेसमेंट का या Equity फंड रेजिंग का भी हम लोग Financial Literacy प्रोग्राम चला रहे हैं। तो इसके अंदर एक तो हम लोग ऐसे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस जो इन तरीके की सर्विसेज देते हैं, जैसे बैंकिंग इंस्टीट्यूशंस हो गए, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस में उसके साथ में मर्चेंट बैंकर्स हो गए, मर्चेंट बैंकर्स के साथ में अगर हम लोग जाएं तो एग्जिम बैंक है, export import bank of India, उसके साथ में इस तरीके की ये सारी ऑर्गेनाइजेशंस, एन बी एफ सीज हो गई, नॉन बैंकिंग फाइनेंस कॉरपोरेशंस, जो कमर्शियल व्हीकल फाइनेंसिंग भी करवाते हैं, सब करते हैं। तो इस तरीके के जो भी institutions banking and financial services में आते हैं, इन सब की मैनेजमेंट से हम लोग डिस्कशन करेंगे उन इंस्टीट्यूशंस के बारे में, जैसे सिडबी हो गया, और देखेंगे उनकी क्या हिस्ट्री है, क्या उनके ऐसे फ्लैगशिप आज की डेट पे प्रोडक्ट्स हैं और किस तरीके से फाइनेंशियल इंक्लूजन के लिए वो लोग इकोनॉमिक ग्रोथ में कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। तो जिन लोगों को इन इंस्टीट्यूशंस के बारे में ज़्यादा नहीं पता, उनके लिए एक अवेयरनेस हो जाएगा, और जो लोग इनसे इस तरीके की फाइनेंशियल असिस्टेंस ले सकते हैं उन लोगों के लिए ये एक गाइडेंस का काम करेगा। दूसरी तरफ हम लोग Financial Literacy के अंदर ये देखेंगे कि बड़ी सारी जगहों पे आज लोग स्टॉक मार्केट्स के अंदर या कैपिटल मार्केट्स के अंदर ज़्यादा कंट्रीब्यूट नहीं करते, क्योंकि आज भी उनको मिथ रहता है और Financial Literacy ना होने के कारण वो conventional deposit, fixed deposit, recurring deposit products को ही प्रेफर करते हैं। बट अगर इस तरीके से बड़ी सारी जगहों पे public का फंड मोबिलाइज नहीं होता कैपिटल मार्केट्स में, तो जो बिजनेसमैन को कैपिटल चाहिए होता है अपनी ग्रोथ के लिए, वो भी नहीं मिल पाता।
और बड़ी सारी जगहों पे हमने देखा है कि बड़ी सारी जगहों पे इस तरीके की miss selling of financial products होती है, जिसके अंदर क्लेम कुछ करा जाता है और उसके बाद जब ज़रूरत पड़ती है तो उसके ऊपर वो पॉलिसी या वो फाइनेंशियल प्रोडक्ट काम नहीं आ पाता। तो इस तरीके से हम लोग रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए, रिटेल public के लिए और मासेस के लिए financial products and financial services भी लेके आएंगे, जिसके अंदर हम लोग म्यूचुअल फंड हुआ, इंश्योरेंस हुआ, रिटेल बैंकिंग प्रोडक्ट्स हुए, इन प्रोडक्ट्स की जानकारी भी लोगों तक पहुंचाएंगे। तो जो ये Financial Literacy Awareness कैंपेन और सीरीज़ हम बनाने जा रहे हैं Global Middas Foundation and Global Middas Capital के जॉइंट इनिशिएटिव में, तो इसके अंदर हम लोगों ने ऑलरेडी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस में एग्जिम बैंक ऑफ इंडिया के साथ भी कॉरेस्पॉन्डेंस स्टार्ट कर दिए। तो बड़ी जल्द जैसे ही हमें इन सारी जगहों से एक एक करके परमिशन मिलती रहेगी और कोऑर्डिनेशन मिलता रहेगा, एक एक एपिसोड आपके सामने लाएंगे जहाँ पे Financial Institution या ऐसा फाइनेंशियल सर्विसेज या ऐसा फाइनेंशियल प्रोडक्ट आपके साथ share करा जाएगा, जिससे आप एज अ बिजनेसमैन या एज एन इंडिविजुअल या as a retail investor benefit उठा सकते हैं। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह।